भारत को दुनिया का योग गुरु कहा जाता है और कहा भी क्यों न जाये योग की शुरुआत भारत से ही हुई है और दुनिया को योग भारत ने ही सिखाया है योग गुरु भारत और पूरी दुनिया में 21 जून को योग दिवस मनाया जाता है जिसे पूरी दुनिया योग करके बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करती है इस योग दिवस के मौके पर भारत के उत्तर प्रदेश राज की राजधानी लखनों में योग प्रतियोगिता का आयोजन किया गया जिसमें उत्तर प्रतियोगिता के हर जिलों से स्कूलों के विध्यारतियों ने भाग लिया इस प्रतियोगिता के चात्र वर्ग में उत्तर प्रदेश के पिलिभीट जिले के रविशंकर जोकी सरकारी स्कूल के चात्र हैं उन्होंने भी भाग लिया रविशंकर ने इस योग प्रतियोगिता में भाग लेकर अपनी योग कला दिखा कर सब को आश्चरे चकित किया और साथी सादवे इस प्रतियोगिता के टॉप फाइफ में जगे बनाने में भी काम्याब रहे रविशंकर पिलिवीद के उच्छ प्रात्मिक विद्धालय अलग थान के कच्छा साथ के छात्र है पढ़ने के साथ साथ उनकी योग में बहुत रूची है और रूची हो भी क्यों ना उन्हें योग सिखाने वाले अनुदेशक देवेंदर पाल गंगवार जी जो है जी हाँ शारेविक सिक्षा के अनुदेशक देवेंदर पाल गंगवार जी ने अपनी सिक्षा कला से विध्यालय के सभी बच्चों में योगते प्रती रूची को जगाया है यह उनकी मेनत का ही परिणाम है कि आज छातर रवी शंकर इस प्रतियोगिता में टॉप फाइफ में आये हैं रवी शंकर की इस उपलब्दी पर बेसिक सिक्षा अधिकारी तथा समस्त सिक्षक परिवारों ने बधाया दी हैं और साथ ही साथ यह शुप कामनाय भी दी हैं कि रवी शंकर जैसे छातर और देविंदर पाल गंगवार जैसे सिक्षक और काम्यावी पाएं दोस्तों यह सिक्षक और शिष्षक के बीच तालमेल तथा सिक्षा प्रेम का एक बहुत अच्छा उधारण है अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजे शेयर कीजे और चैनल को सब्सक्राइब कीजे धन्यवाद